कैम्पिंग पेपा उसका परिवार कैम्पिंग के लिए जा रहे हैं कैम्पिंग बहुत पसंद है हम पाँच गए पेपा, जॉर्च, ये टेंट में छोटा दा तब से मेरे पास है डाडी, अब इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे शिंता मत करो पेपा मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ ममे पेक, लगरियों पर टेंट लगाओ प्लीज देखा तुम ले, कितना आसान है क्या ये खोटे किसे काम के हैं? बेलकुल, मैं पेक्स के बारे में तो भूल ही गया पेक्स के सहरे, टेंट खड़ा हो गया हो गया ये टेंट थोड़ा चोटा लग रहा है जब मैं चोटा था तो ये बहुत बड़ा था लेकिन अब ये चोटा क्यों लग रहा है? जोकि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डाड़ी पेक और आपका पेट सबसे बड़ा हो गया है पेट से याद आया चलो खाना बनाते हैं आग चलाने के लिए हमें लकडिया जमा करनी होगी येपी पेब और जोज गैंफायर के लिए लगडिया ढूनने में डाड़ी पिक की मदद कर रहे हैं जोज, मैं लकडिया उठाऊंगी और तुम इने पकर लेना लकडिया इकठा करने में मज़ा रहा है बहुत अच्छे, इतनी काफी है बहुत अच्छा गैंफायर है अब जलाते हैं ये रही माचिस हमें माचिस की जरुरत नहीं है डाड़ी, माचिस के बगर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ दो लकडियों को एक दूसरे पर खिस कर डाड़ी पिक कैमफायर जलाने के लिए दो लकडिया एक दूसरे पर खिस रही है आग कहा है डाड़ी? थोड़ा सबर करो देखा कितना हसान है अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं प्रकृति क्या आवाज सुनाई दे रही है ये कैसी आवाज है? ये कीडों की चीची आवाज है ये किसकी आवाज थी? वो उल्लू है, देखो, वहाँ पर वाँ और ये कैसी आवाज है? ओ, मुझे समझ नहीं आ रहा ये डाडी के पीट की आवाज है पेरे पीट की आवाज प्रकृति की सबसे अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सुप बहुत पसंद है मुझे भी और अब सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या चलो बच्चों टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे ये तो बहुत चोटा सा है सब ठीक है डाडी आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बहुत नहीं वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है गुद नाइट डाडी पे गुद नाइट डाडी सबको गुद नाइट अमी पिक पेपार जॉज टेंट में सो रहे हैं और डाडी पिक बाहर सो रहे हैं तारों के नीचे मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है खोली हवा मैं तारों के नीचे सोना शायद यह आइडिया कुछ खास नहीं था सुबह हो लेज़े डाडी टेंक में बहुत अच्छा लगा और बहुत मजाया ओ डाडी कहा है डाडी पिक चले गए बेचारी डाडी पिक बारिश की वज़े से उन्हें ठड़ लग रही होगी अब कहां है वो यह कैसी आवाज है यह तो ख़लाटों की आवाज लग रही है डाडी पिक क्या हुआ डाडी आप ठीक है हाँ पिल्कुल ठीक हो मुझे क्या होगा केम्पिंग में तुम एक्सपर्ट हो मैं गाडी में आकर सो गया पुट्ट डाडी पिक मुझे केम्पिंग बहुत पसंद है मुझे डाडी पिक घर की सफाई कवें हैं ममी पिक और मुझे अटारी में से पुराना बॉक्स मिला है कोई बता सकता है इसके अंदर क्या है नई इसमें भरे हैं म्यूजिकल इंस्ट्रॉमेंट्स वाव यह थोड़े पुराने और धूल भरे हैं यह वाइलन है जब मैं छोटी थी इसे बजाती थी ममी क्या आप यह वाइलन बजा सकती हैं मैंने इसे बहुत समय से नहीं बजाया प्लीज ममी प्लीज इसे बजाए शोटीद है मैं नहीं भूलि वोब व cuatro ममी क्या मैं भी वाइलन बजाओ इसे ऐसे पक्रो ठीक है ममी ओ दियर, मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जोर्ज भी बजाना चाहता है इसे ऐसे पकड़ो जोर्ज ये आवाज भी ठीक नहीं लगती है वाइलिन बजाना बहुत मुश्किल है पैपा, लगता है तुम ये टिन ड्रम अच्छा बजा सकती हो शुक्रिया डादी ये आवाज ठीक है पैपा को ड्रम बजाना अच्छा लगता है बहुत अच्छे, आना अकॉडियन है मैं ये ममी पेग के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिलेते अच्छा बजाना चाता है तुम बजाओगे जॉर्ज, ये अकॉडियन काफी मुश्किल है जॉर्ज ये अकॉडियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना की मेरा ड्रम ठीक है जॉर्ज शाह जॉर्श अकॉरिन बजाने के लिए अभी थोड़ा चोटा है इस बॉक्स में और कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स है बस यहाल क्या मैं बजाओं? तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा इसके आवाज ठीक नहीं लगते यह बिल्कुल नहीं बज़ता मुझे ही लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसके आवाज सच में अच्छी नहीं है शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है यह आवाज भी अच्छी नहीं है पेपा ठीक कहती है यह बिल्कुल नहीं बज़ता कोई बात नहीं डाडी बिग आप सिर्फ अकॉटिन बजाओ आप इसे बहुत अच्छा बजाते हो ठीक है मैं इसे अच्छा बजाता हूँ यह तो मैं खुद ही कह रहा हूँ और मैं अपना वाइलन बजाओंगी और मैं ड्रॉम बजाओंगी मामी बिग वाइलन बजाती है डाडी बिग अकॉटिन बजाते है पेपा ड्रॉम बजाती है लेकिन जॉर्ज कौन सा इस्ट्रॉमिन बजाएगा जॉर्ज हॉन बजा रहा है ममी इसे नहीं बजा सकी, तैरी इसे नहीं बजा सके और मैं भी इसे नहीं बजा सकी लेकिन जोड इसे बजा सकता है अज पेपार जॉज बहुत खुश है बाहर बर्फ किर रही है ममी, क्या हम बाहर बर्फ में खेल सकते हैं? हाँ, पर बाहर बहुत ठंड है तो गर्म कपड़े पहन कर जाओ ममने कैप्स, स्कार्फ और पेपार जॉज को कैप्स स्कार्फ और गलफ्स पहनने होंगे चलो जॉज पेपार जॉज बर्फ में पेरो के निशान बना रहे है पेपार जॉज को बर्फ में पेरो के निशान बनाना बहुत पसंद है ओ, ये क्या? इसमें हसने वाली क्या बात है जॉज चलो बर्फ के गोली बनाते है पेपा ने एक स्नूबॉल बनाया है पेपा और जॉज को बहुत मसा रहा है वापस आजाओ जॉज के बच्चे अच्चे आज़ लगताई की केर तोला जादा रफ हो गया सॉरी जोर्ज जोर्ज चलो स्नोमाद बनाते है पेपार जोर्ज एक स्नोमाद बना रहे है पहले उने उसका शरीर बनाया जोर्ज ये स्नोमाद का शरीर है अब वो स्नोमाद का सिर बनाएंगे अब इसे चाहिए हाथ, आँख और एक मुँ जोर्ज को स्नोमाद के हाथों के लिए लगड़िया मिली है पेपा को स्नो मैन की आँखों के लिए और मूँ के लिए पत्थर मिले है ये इसका चेरा है अब स्नो मैन को नाग की जरूरत है स्नो मैन की नाग बनाने के लिए पेपा गाजर लेकर आई स्नू मैन बहुत खुश लग रहा है पर शायद उसे थोड़ी ठंड लग रही है स्नू मैन को ठंड लग रही है उसे कपड़े चाहिए स्नू मैन को गर्मी दिलाने के लिए जॉर्ज को कुछ कपड़े मिले है स्नू मैन ने पहनी अपनी कैप, स्काफ और क्लाव्ज ममी, डाडी, आई और देखे ममी ने पहनी है अपनी टूपी, स्काफ और खा डाडी पिक को ठंड लग रही है उन्होंने अपनी कैप, स्काफ और गलव्स नहीं पहने डाडी, आपने अपनी कैप, स्काफ और गलव्स क्यों नहीं पहने मुझे पता नहीं वो कहां है, कहीं मिल ही नहीं रहे। शायद मुझे बता है कि दाड़ी की कैप, स्काफ और गलव्स कहां है। दाड़ी की कैप, स्काफ और गलव्स स्नो मैन ने पहने है। मुमी पिक और डाड़ी पिक शाम को घूनने जा रही है। दाड़ी पिक और दादा पिक बच्चो को संभालने वाले हैं। दाड़ी पिक, दादा पिक। दादी एक, दादा एक। हलो मेरे प्यादे बच्चो। हलो। पेपा, जॉज, चलो सो जाओ, जल्दी गुट नाइट, मेरे छोटे पिगिस गुट नाइट, सो जाओ, बच्चो गुट नाइट, मामी, गुट नाइट, डाड़ी कितने प्यारे बच्चे हैं अब जल्दी से सो जाओ जी, मामी ममी पिग और डैडी पिग बाहर जाने के लिए तैयार है पैपा और जॉर्ज कितने अच्छे है ममी विक का कहना माल लिया और दोनों सो गए इन बच्चों को समयना बहुत आसान है जॉर्ज जॉर्ज क्या तुम जाग रहे हो यह कैसी अच्छी पावास है शायद हमें उपर जाकर देख लेना चाहिए पैपा जॉर्ज क्या तुम जाग रहे हो लगता है दोनों गहरी नीन में सो रहे है तो इसका मतलब वो शॉर्ज पैपा और जॉर्ज नहीं कर रहे थे अब कुल सुनाई नहीं दे रहा मुझे लगता है वो गाडनिंग आज हम गुलाबों के बारे में बात करेंगे मुझे गाडनिंग के शोब बहुत पसंद है कैप्सकेट एक मिशेश काटिदार गुलाब है उसकी कटाई करने के लिए सबसे पहले उसका उपरी हिस्सा काटो और फिर टेहनिया काटो दादा पिक पैपा जॉर्ज तुम्हें तो अभी सोना चाहिए जॉर्ज और मुझे नीन बिल्कुल नहीं क्या हम आपके साथ टीवी देख सकते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं शायद थोड़ा टीवी देख कर तुम्हे नीन दा जाए आइसलेंट के गुलाब किसी ग्यानी गाडनर के लिए बहुत माइने रखते हैं पर ज्यादा तर वो ठंटी जगाओं पर पाए जाते हैं ये शो तो बहुत ही बोरिंग है दादा पिक क्या हम वो खेल खेल सकते हैं जिसमें आप इमें उच्छाल कर पकड़ते हो ठीक है पर तोनों को सिर्फ एक एक बार तुम तो पहले से भारी हो गई हो अब जोर्ज की बारी हां मेरी बारी और उपर और उपर दादा पिक थोड़ी से थक गया है बच्चों तो दादी पिक क्यों ना हम पकड़ा पकड़ी खेले चलो दादी आपकी बारी पैपा ममी पिक और दादी पिक घर वापस आ गए हमारे चोटे पिकी सो रहे होंगे हेलो कोई जाग रहे चोटे पिकी सो रहे है और बड़े पिकेस भी पिक्निक मैं सिर्फ मजाग कर रहा था ममी का घर का बनाया स्ट्रॉबरी की यहां है सब तयार तयार तो फिर चलो यह हमारी पिक्निक के लिए बहुत सही जगह है बहर अच्छा लगता है हमें थोड़ा दोड़ना चाहिए और थोड़ी कसरत करनी चाहिए मैं तो खाना चाहती हूँ और सोना चाहती हूँ और दोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती मुझे लगा था, लेकिन मैं बाद में थोड़ी कस्रत करूँगा, चाहे कोई और करे ना करे चलू खाते है अच्छा आइडिया है ममी पिक, मुझे बहुत भूख लगी है स्वादिश्ट है मुझे बहुत नीद आ रही है मुझे लगा था, तुम थोड़ा दोड़ोगे टाड़ी पिक बाद में देखो, वहाँ ताला में बतक है ममी, क्या हम बतकों को खिला सकते हैं? हाँ, तुम उन्हें ब्रेट खिला सकती हो पैपा और जॉर्ज को बतकों को खिलाना अच्छा लग रहा है ममी, मुझे लगता है उन्हें थोड़ा और चाहिए पैपा वो आखरी ब्रेट थी और उन्होंने काफी खा लिया है मुझे माप कीजिये, हमारे पास और ब्रेट नहीं है पतकों को और खाना चाहिए लगता है डाड़ी पिक ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है अब तुम यहाँ क्यों आई पैपा ने तुम्हें बताया ना, यहाँ और ब्रेट नहीं है ममी, हमारे पास स्ट्रॉबेरी केक है ठीक है, अगर केक बच गया तो तुम उन्हें खिला सकती हो ममी पिक करका बनाया स्ट्रॉबेरी केक सब को पसंद आया मक्षी, मुझे मक्षियों से चिर है, शू चिरने की क्या बात है ममी पिक, यह सिर्फ एक मक्षी ही तो है चलो जाओ मक्षी बिल्कुल हिलना मत ममी पिक, यह उड़ जाएगी देखा तुमने, तुम्हें कहा ता बस हिलना मत अरे, चली जाओ बचाओ, वह इसे भगाओ, भगाओ इसे उम्मीदे मक्षी डाड़ी को काटेगी नहीं दूर हटो जोटी से मक्षी नहीं, डाड़ी मक्षी से बहुत ज्यादा तेज भाग रहे है इसके पहले कि मक्षी वापस आ जाए, हमें केक खा लेना चाहिए ओ, नहीं, हम बत्कों के लिए बचाना तो भोले गए मेरे ख्याल से वो चली गई है आपने कहा तो था कि आप दोड़ेंगे और कसरत करेंगे डाड़ी पे लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया अच्छा हुआ, मैंने अपना स्ट्रोबरी केक किसी तरह से बचा लिया रुकिए डैरी, हमने बचा हुआ केक बत्कों को खिलाने का वादा किया है तुमारी किसमत बहुत अच्छी है चलो डैरी को शुक्रिया कहो तुमारा स्वागत है गर जाने का समय हो गया बत्कों को गुटब यारी लोसे लोसे इस ग्लासे जब डैडी बिग चश्मा बेहनते हैं उन्हें साफ देखने के लिए चश्मा पहना पड़ा है जब डैडी बिग चश्मा बेहनते हैं तो उन्हें सब कुछ साफ दिखता है लेकिन जब डैडी बिग चश्मा उतार देते हैं तो उन्हें चीज़ें साफ नहीं दिखती है सब कुछ हल्का और दूदा दिखता है इसलिए ये बहुत सरूरी है कि डैडी पिक को पता हो क्यों उनका चश्मा कहा है कभी-कभी डैडी पिक अपना चश्मा खो देते है पेपा, जॉज, क्या तुमने डैडी पिक का चश्मा देखा है उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा नहीं ममी पेपा और जॉज नहीं जानते कि डैडी पिक का चश्मा कहा है ओ डिया, डैडी पिक उसके बिना कुछ नहीं देख पाते और फिर वो चिर्चिरी हो जाते हैं बिना अपना चश्मा बेहने डैडी पेक अपना अख़वार नहीं बढ़ सकते ये बहुत अजीव है मैं कुछ नहीं देख सकता किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा क्या आपको याद है आपने उन्हें आखरी बार कहा रखा था जब मैं वो नहीं पेहनता तो हमेशे उसे अपनी जेब में रखता हूँ लेकिन अब वो वहाँ नहीं है जाडी क्या हम चश्मा डूने में आपके मदद करें अच्छा एडिया है अगर उसे ठूण लोगी तो टाडी चिर्चडाना बंद कर देंगे मैं चिर्चडा नहीं रहा हूँ पेपा और जॉर्ज टाडी का चश्मा डून पहें है अखबार के निचे देखती है लेकिन टाडी पी का चश्मा वहाँ नहीं है जॉर्ज टीवी के उपर देखता है लेकिन टाडी पी का चश्मा वहाँ भी नहीं है चलो उपर ममी डाडी के बेडरूम में देखते है पेपा और जॉर्ज ममी और टाडी पेडरूम में डूना है जॉर्ज ध्यान से किसी चीज से टकरा मत जाना यह कोई मजाग नहीं है पेपा तर की के नीचे देखती है लेकिन टाडी पी का चश्मा वहाँ भी नहीं है जॉर्ज डाडी के स्लिपर्स में देखता है लेकिन चश्मा चलो बाठ रूम में देखते है पेपा और जॉर्ज बाठ रूम में डून रहे है चश्मा टब में नहीं है चश्मा टॉयलेट में भी नहीं है ये बहुत मुश्किल है पेपा और जॉर्ज को डैरी पी का चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है हमने सब जगे देखा लेकिन हमें डैरी का चश्मा नहीं मिला अब हम क्या करें लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा अगर में धीरे चलूँगा तो मैं चीजों से नहीं टक्राऊंगा यह यह है डाडी का चश्मा डाडी पे आप तब से उसी पर बैठे हुए थे अप भी ना डाडी पता नहीं यहां कैसे पहुंचा मैं जानती हूं कैसे आप थोड़ी बुलकर तो हैं डाडी पेग लेकिन अब आप चिड़ चिड़ तो नहीं हैं मैं चिड़ चिड़ा नहीं रहा था तब म्यूजियम पेवार उसका परिवार म्यूजियम जा रहे है डाडी म्यूजियम क्या होता है ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और त्रश्प चीज़े होती हैं आपसे भी पुरानी हाँ उससे बहुत बहुत पुरानी ओ बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानी की बहुत सारी चीज़े भरी पड़ी हैं मुझे राजा रानी का कमरा देखना है वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डाइनसौर है वाँ ताइनसौर याँ हलो मुझे पिग हलो मिस राबिट कित शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे ताइनसौर और एक टाइनसौर पैपा को वह कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानीयो की चीज़े हैं वाँ ताइनसौर पर जोच को असली डानसौर देखना है रोना मत जोच इसके बाद हम चाइनसौर देखने जाएंगे पैपा, ये सारी चीज़े कही साल पहले रानी इस्तेमाल करती थी ये है रानी की खास कुरसी, उसे सिंखासन कहते है बहुत सुनदर है ये है रानी की ट्रेस मामी रानी का टीवी कहा है पेपा उस समय टीवी नहीं होते थी टीवी नहीं थी पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे नहीं उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे वो तिन बर क्या करते थे मामी अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा? हाँ, और केक प्लीज अभी ला कर देती हूँ चलो अभी सब लोग आ रही हूँ डैरी डैरी, मैं हूँ रानी पेपा मुझसे बात करते वक्त आपको जुकना होगा ओ, मुझे प्लीज माफ कर देशी रानी साहिबा और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैरी हूँ ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है ये असली डाइनसौर की हट्टियां है ताइनसौर वाँ जोर्ज खुद को डाइनसौर समझ रहा है डाइनसौर आगया बचाओ, बचाओ डाइनसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाइडी पिक इले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है मामी? जिस कमरे में केक्स है डाइडी पिक को पसंद है मीजियम का काफे चलो, आगर खालू ओ हाँ, ये सबसे अच्छा कमरा है तब ये ठीक नहीं मामी और डाइडी पिक ने अभी अभी पेपा और जोज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तयार है मामी, मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा, तुम बिमार लग रही हो चिन्ता मत करो, मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तब्य ठीक नहीं है, उसके चेहरे पर लाल गाने निकल आए है पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को जेक करने डॉक्टर प्राउन बेरा है हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यत है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने के कोई ज़रूरत नहीं पेपा को तो सिर्फ फ्रैशेज आए है मुझे दवाई के ज़रूरत है? राशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे पर अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ हाँ, दीजिये ना इसका स्वाध शाय अधे तुम्हें पसंद आए चलो अब मूँ खोलो यक, गंदी और कडवी बड़ी ही बहादुर लड़की हो तुम्हें तुम्हें दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए उसकी तबियत के बारे में मैं बाद मैं फोन करके पूछूँगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं? हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं, ये रैशिस फेलेंगी नहीं गुडबाई बाई-बाई, डॉक्टर ब्राउन बेर मामी, क्या मैं उठ सकती हो? डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है तुम्हें को आराम करना है पेपा पर ये कितना बोरिंग है डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं क्या सूजी शीप मुझसे मिलने आ सकती है? सूजी शीप पेपा की बेस्ट फ्रेंड है मैं उसकी ममी को फोन करती हूँ हेलो, मिस्स पेग पेपा सूजी से बात करना चाती है हेलो, सूजी हेलो, बैपा मेरी तबिया ठीक नहीं है मेरी जहरे पर रैश है डॉक्टर आये थे कि हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे उन्होंने कहा मेरी तबिया ठीक नहीं है पर मैं बहुत बहादुर हूँ तो तुम सचमुच बीमार हो? हाँ, हाँ, मैं जूट नहीं बोल रही, मुझे बिस्तर में ही रहना है, डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही गंदी और कड़वी दवाई दी थी, मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ, मैं नर्स वाले कपड़े पहन कराती हूँ सुजी शीप पेपा से मिलने आई है, सुजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है, टानी डॉक और रबैका रभी साच नाए है तुम कैसी हो पेपा, मेरी थीक नहीं है, सुजी, मुझे बिस्थर पर लेटे रहना है, तुम्हें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो, ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मजा रहा है टैंक यू सूजी अभी कुछ ठीक लग रहा है हाँ खोड़ासा टानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आई सकती हो पेपा ठीक हुई यह नहीं यह देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बेर होए है अरे वाँ नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो परस ऐसे ही अच्छा ची तो क्या मैं उसे देख सकता हूँ हाँ प्लीज अरे वाँ रैशिस गाए अब हो गए है तुम तब बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बेमार नहीं हूँ कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी दे लेड़े रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ मैं ने ने मैं भी अरे ये क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई न्यूश्यूज पेपा और जोज काड़ में खेले है पेपा तुम्हारे जोटे कहा है ओ वो खो गए मुझे लगता है हम उन्हें ढून सकते है शायद हमें गार्टन में ढूनना चाहिए हाँ सब पेपा के जोटे ढून रहे है मामी बिक फूलों में ढून रही है पेपा के जोटे वहाँ नहीं है डैडी बेक फील बैरों में ढून रहे है पेपा के जोटे वहाँ भी नहीं है पेपा और जोटे गमलों में ढून रहे है पेपा के जोटे वहाँ भी नहीं है हमने सब जगह देखा लेकिन पेपा के जोटे कहीं नहीं मिले पैपा के जूते खो गए अब मेरे पास बेहनने के लिए कोई जूते नहीं है बिचारी पैपा तुम्हारी जूते पुराने होगा थे हम नए जूते ले आएंगे क्या मेरे नए जूते लाल होंगे ममी बिलकुल लाल होंगे जोच, मैं नए लाल जोते लेने जा रही हूँ मामी पेग और पैपा, मिस रैबिट्स के जूतों के दुकान में है हलो मिस रैबिट्स हलो मामी पेग, हमें पैपा के लिए नए जूती खरीदने हैं, प्लीज लाल जूते जरूर, हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं, पैपा लाल जूते प्लीज बिल्कुल, लाल जूते वाव नए लाल जूते जोर्ज और डैडी बिग ड्राट्स खेले हैं ओ, शाबाज जोर्ज डाडी, डाडी मेरे नए जूते देखिए, ये लाल है ओ, हाँ, ये लाल है मामी, आपको अच्छे लगे मेरे नए जूते? हाँ, पैपा, इनमें तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो आपको पैपा के नए जूते अच्छे लगे मुझे अपने नए जूते इतने अच्छे लगे हैं, कि मैं उन्हें कभी कभी नहीं उतारूंगी ये नहाने का समय है, पैपा ने नहाते हुए भी अपने नए जूते नहीं उतारे हैं पैपा ने अपना पाजामा स्पहन बिया लेकिन उसने अभी भी अपने नए जूते पहन रखे है पैपा पिस्तर में भी अपने नए जूते पहनना चाहती है पैपा क्या तुम पक्का अपने जूते नहीं उतारना चाहती मैं अपने जुते कभी नहीं उतारूंगे ममी ठीक है गुड नाइट पैपा और जोर्ज गुड नाइट ममी गुड नाइट डाड़ी गुड नाइट मेरे छोटे बच्चो पूरी रात बारिश होती रही और अब गाटन बहुत कीला है ममी पिक ने अपने बूर्ज पहने है टैड़ी पिक ने भी अपने बूर्ज पहने है जोर्ज ने भी अपने बूर्ज पहने है पैपा ने अभी तक अपने नए लाल चुटे पहन रखे है जोर्ज गिली खास में खेल रहा है पैपा को गिली खास में खेलना अच्छा लगता है लेकिन वो अपने नए चूदे गिली नहीं करना चाहती मैं गिली खास में नहीं खेल सकती जोर्ज जोर्ज को मिट्टी के गट्टो में कूदना पसंद है पैपा को गट्टो में कूदना पसंद है यह पैपा कहा जा रही है पैपा अपने बूट्स पहन रही है अगर मिट्टी के गड़ों में कुदना है तो तुम्हें बूट्स पहनने चाहिए सीक्रिट्स ममी पिक ने पैपा के लिए एक खास बॉक्स मनाया है पैपा ये बॉक्स सिर्फ तुम्हारे लिए है शक्रिया ममी ये एक सीक्रिट बॉक्स है तुम्हारी सीक्रिट चीजे रखने के लिए मैं इसमें कौन सी चीज रख सकती हूँ ममी वो तुम खुद ही सोचो पेपा ये तुम्हारा सीक्रिट बॉक्स है मैं जानती हूँ मैं इसमें क्या रख सकती हूँ गूट पर मुझे मत बताना मैं ना आपको बताऊंगी ना जॉज को ना डाड़ी को ये एक सीक्रिट है जोज ये मेरा सीक्रिट बॉक्स है ये खाली है इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूणना है सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करूँ तुम बहार दाजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रिट चीज़े पसंद किया है अब मेरा सीक्रिट बॉक्स भरा है जोज तुमें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जोज को जानना है कि पेपा के सीक्रिट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो गेस कर सकते हो जोज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डाइनसौर को रखा है जोज तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डैडी पिक एक तस्वीर साफ कर रहे है डैडी ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है ये बहुत अच्छा है बैपा इसके अंदर क्या है ये एक सीक्रेट है जॉज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूँ क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर्पर है आप वो है अब भी ना डाड़ी आपको सोच कर बताना चाहिए था क्या तुमने अपनी ममी के जूते बॉक्स में रखे हैं नहीं और आप इससे ज़्यादे नहीं सोच सकते पैपा को सीक्रेट पसंद है ममी किसी को नहीं पता मेरे बॉक्स में क्या है ओ जॉज के पास क्या है मैंने जॉज के लिए भी बॉक्स बनाया था और इसने उसे सीक्रिट चीज़ों से भर दिया और सिर्फ जॉर्ज को पता है कि उसके अंदर क्या है पैपा जानना चाहती थी कि जॉर्ज के बॉक्स के अंदर क्या है ये जरूर जॉर्ज का किलोना डाइनसौर है नई जॉर्ज का खिलोना डाइनसौर जॉर्ज के बॉक्स में नहीं है ये बहुत मुश्किल है मैं नहीं बता सकती पैपा को सीकर्ट सब इतने पसंद नहीं है जितने उसे पहले थे अगर तुम जॉर्ज को अपनी बॉक्स से एक चीज दिखा दी तो वो भी तुम्हें अपनी एक चीज दिखा दा ठीक है लेकिन हमें ऐसा एक साथ करना होगा ये एक अच्छा एडिया है तीन किरने पर तुम दोनों दिखाओ कि तुम्हारे बॉक्स इसमें क्या है तयार? हाँ एक, दो, तीन जॉर्ज के पास है ट्रम और पैपा के पास है ट्रम बेट अच्छा है इसकी आवाद बहुत अच्छी है क्या तुम्हारे पास और सीक्रेट चीज़े है जॉर्ज के पास एक कस्टा डोनट है लेकिन पैपा का बॉक्स खाली है मेरे पास और कुछ भी नहीं है कोई बात नहीं पैपा मेरे पास है ये लो जोर्ज पैपा परमी पिक और डैरी पिक सबको कस्टा डोनट पसंद है मेरे पास कउई खास बॉक्स नहीं है मेरे पास एक बहुत अच्छी जगा है अपने कस्टा डोनट प्रिज में नहीं कहीं उससे ज़दा खास मेरा पेट स्वादिश्ट और मैं अपना डोनट अपने पेट में छुपाऊंगी और मैं भी गार्डिनिंग पैपा और जोज, ब्रैनी पिक और ग्रेंट पापे के घर के ले हैं लेसिन जोज सब्सक्राइप फिटेज को मत बहत जोट टैन शाएट को यह क्या है टैन शार यह जोएंट टैनाशॉड कड़े यह पेज बो रहा हूं कि पीज क्या करते हैं कि बैड होगर पॉदh बनते हैं, मैं बस एक छोटा छेद बनाऊगा और उसमें बीज डाल दूगा, फिर मैं इसे मिट्टी से ठक दूगा और पानी डालूगा, मेरे बाग की हर चीज इन छोटे बीजों से ही उगी है, ये बड़ा सेब का पेड भी, ओ हाँ, इस छोटा बीज बड़ा होकर एक इस तरह, और इस सेब में बहुत सारे बीज है, और सेब की पेड़ू गाने के लिए, बिल्कुल ठी, ग्रैंपा, ग्रैंपा, मुझे भी एक बीज लगाना है, या तुम एक स्ट्रॉबेरी का बीज लगाओगी, हाँ, बिल्कल, ये बीज बढ़कर एक प्यारा स्ट्रॉब पेरी का पौधा बन जाएगा, पहले एक छोटा छेद बनाओ, फिर मैं ये बीज डालूँगी, और मित्नी से डग दूँगी, या मैं इसमें पानी डालूँगी, नहीं, नहीं, मैं पानी डालूँगी, ठीक है, अब हमें इसके बढ़ने का इंतिजार करना है, पेब और ज तुम्हें धीर अज रखना होगा, पेबा, इसको बढ़ने में बहुत समय लगेगा, पेबा, जोज, घर जाने का समय हो गया, लेकिन हमें इस पौधे के बढ़ने का इंतिजार कर रहे है, मुझे चाय के साथ स्ट्रॉबेरिज चाहिए, चिंता मत करो पेबा, अगली बार जब तुम आओगी, तो ये पीज एक पौधा बन चुका होगा, और पेबा में स्ट्रॉबेरिज मिलेंगी, हाँ, आव चले पेबा, पेबा, पेबा के स्ट्रॉबेरी के बढ़ने की देख्माल करते हैं, कुछ दिनों बाद ग्रेबा बेग एक छोटे से बढ़ने को देखते हैं, थीरे-थीरे पौधा बढ़ा और बढ़ा होता गया, फिर एक दिन ग्रेंटपबे को बहुत खास कुछ दिखा, स्ट्रॉबेरीज, ग्रेंटपा हम आ गये, पेबा और जोज फिर से खेलने आए हैं, ग्रेंटपा क्या मेरा पौधा बढ़ गया, आँ, देखो स्ट्रॉबेरीज, चुक्रिया ग्रेंटपा, ग्रेंटपा क्या हम कुछ और उगा सकते हैं, हाँ, अब जोज के बारी है लगाने की, हाँ, जोज तुम लगाओ गाजर, ग्रेंटपा, मेरे कहल से जोज गाजर लगाना चाहता है, जोज, क्या तुम गाजर उगाना चाहते ह तुम क्या उगाना चाहते हो जोज ने कुल सोच लिया है जो वह उगाना चाहता है तो चुछ जोगाना चाहता है एक टाइनासौर पेड तुम भी जोज टाइनसास पेड पर नहीं उखते हैं हाई नशाई हाई रैंक्सी पेपा और जॉर्च लोग अचीपी खेल रहे हैं यह जॉर्च के छुपने की बारी है उससे चल रहे ही छुपने की को जगे डूनी होगी इससे पहले की पेपा किंदी पूरी कर ले एक दो इन चार पाच छे साथ चुपने की एक जगे मिल गई है तस त्यार हो यह नहीं मैं आ रही हूं पेपा को ढूना है कि जॉर्च कहां छुपा है पेपा ने जॉर्च को ढून लिया जॉर्च मैं तुम्हें आसानी से देख सकती थी अब पेपा की बारी है चुपने की मैं जॉर्च की गिनने में मदद करूगी एक दो तीन चार पाच छे साथ आट नो दास ठीक है जॉर्च अपनी आखें खोलो जॉर्च को ढूनना है नहीं चुपी है जॉर्च क्या तुमने ओपर ढूनने के बारे में सोचा है पेपा पिस्टर के लीचे नहीं है वो किसी अजीब सी आवास थी पेपा परदे के पीछे भी नहीं है फिर से वोई अजीब सी आवास वो क्या हो सकता है जोज ने ढून लिया कि पेपा कहा चुपी थी जोज ने मझे ढून लिया अब डाड़ी के चुपने के बारी है मुझे लगता है जोज को एक और बारी मिलने चाहिए लेकिन जोज को ठीक से छुपना नहीं आता मुझे यकीन है इस बार वो अच्छा खेलेगा अपनी आखें बंद करो और गिंदी शुरू करो एक दो ओ डियर पेपा असानी से जोज को रोड़ेगी पांच छे जोज यहां पर आजाओ त्यार हो यह नहीं मैं आ रही हूं ओ जोज मेज की नीचे ने चुपा है लेकिन जोज तो हमेशा मेज की नीचे चुपता है क्या तुमने उपर डूमने के बारे में सोचा जोज की नहीं में नहीं है वो कहा हो सकता है पेपा को जोज कहीं नहीं मिला तैडी मुझे जोज कहीं नहीं मिला मैं सोचता हूँ वो कहा हो सकता है असल में मुझे लगता है इस न्यूज बेपर में जोज के बारे में कुछ है जोज तुम्हें डूट लिया ओ जोज बूट शुपने के अच्छी जगा थी जोज पूरा समय डैरी देख थी उस पेपर के पीछे शिवरा हुँँगगगगगगगगगगगग नाष्यज जाए कि मिलंद्ट कि अधी बॉल के साथ खेल रहा है कि मैं पापी खेलना चाहती है जोज ये सही तरीका नहीं है बॉल इस तरह से पकड़ते हैं इस तरह नहीं तुम ऐसा करते हो पैपा कि शादा अंचोरी सिप्रिक है जोज यहां जा रहा है वापस आओ लगता है पैपा जोज को थोड़ा परिशान कर रही है पैपा तुम जोज को परिशान कर रही हो यह सच नहीं है मामी मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी मैं खेल जाती हूं जिससे जौज सीखेगा गेम कैसे पकड़नी है इसे कहते हैं पिगी इंद मिडल पैपा तुम बॉल लो और वहां पर खड़ी हो जाओ और जोज तुम वहां पर खड़े हो जाओ बढ़िया तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ प्यकनी है और मुझे कोशिश कर पकड़ना है मैं हूं पिगी इंद मिडल पकड़ो जोज चूट गई जोज ने बॉल पकड़ दी अब तुम पैपा की तरफ बॉल फेको फिर कोशिश करो कोशिश करो जोज मुमी के ऊपर से बाल नहीं प्यादा रहा है लेने दो जोज बाल मुझे दे दो क्या बात है जोज नहीं अज़र कर सकती हूं पैपा जोज की लगल करना जाती है लेकिन वह बहुत बड़ी है और पुच जाती है बॉल मेरे पास है पैपा अब पिगी बनने के तुम्हारी बारी है जोज पक्ड़ो पकर लिया जोज अब तुम बनो पिगी जोज पक्ड़ो जोज पक्ड़ो जोज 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 फक्ड़ो जोज जोज पक्ड़ो जोज यहां है जोज करना चाहिए माप करना जोज यह शोग कैसा है डाड़ी जोज पक्ड़ो मेरे खेलने के लिए बहुत चोटा है मैं जानता हूं वो काफी बड़ा है नहीं वो नहीं है डाड़ी यह देखिए इसे पक्ड़ो जोज यह ठीक नहीं है यह ठीक है मैं सिर्फ जोज की मदद कर रहा था ह्जोज करेंगे बिलकुल करूं गी पेपा करेंगे पासौं की अ पसाद़े भाग.. मैं.. बेस्ट फ्रेंड पेपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है हेलो सूजी अलो पेपा सूजी शी पेपा के साथ खेलने के लिए आई है पेपा को सूजी पसंद है सूजी को पेपा पसंद है वो पक्की सहे लिया है पेपा, क्यों ने तुम और सूजी पेट्रूमे जाकर खेलो ठीक है मुमी जोज भी खेलना चाहता है और जोज को भी नहीं जोज ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ अपने खिलोनों से खेलो पैप और सुजी एक दूसे के साथ खेलना चाहते हैं मैं एक बहुत चोटी सी परियों के राज कुमारी हूँ मैं अपनी जादो की चड़ी को माने वाली हूँ और तुमें एक मिंदग बना दूँगी जोज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जोज भी खेलना जाता है नहीं जोज मैं सोजी के साथ खेल रही हूँ तुम कहीं और जाकर खेलो जोज पैबा के साथ खेलना जाता है वो अकेला महसूस कर रहा है जोज मुझे मदद चाहिए मैं चौक्टे चिप कुकीज बना रही हूँ जोज कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैबा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कौन बढ़ेगा जोज पैबा और सुली को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जोज को भी पैबार जोज की धड़कन सुनती है जोजब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुह खुलो प्लीज सुजी जोज का टेमपरेचर चेक करती है ओ डियर तुम्हे बहुत ज़्यादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हे तीन साल तक आराम करना होगा डैटी भी जोज को देखना है ओ नहीं क्या हुआ है जोज को चिंता मत कीजिए ये सिर्फ खेल है जोज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ ये जोज के लिए है ये उसके दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरे मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुदगुदी होती है मैं इसके गुड़गुड सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अचर वने करेंव मुझे भासी को कि शकानी चाहि हूं और मुझे भी अर्म जबी अर्म जबी